Hi guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाऊंगी एक टेस्टी और हेल्थी नाश्ता जो बेहद ही यमी लग रही है और वो भी फटाफट बन के तैयार होगी और सुबह की जल्दबाजी में तो और भी जल्द बन के तैयार होगी। वो भी हेल्थी और हल्का फुल्का नाश्ता बड़े या बच्चे सब खा के इसको बेहद ही पसंद करेंगे और पिज़्ज़ा बर्गर भी भूल जाएंगे इसे खा के। अगर मेरे recipe अच्छी लगती हो तो एक लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना और मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और इसे कैसे बनाई हूँ मैं आपको आज शेयर करूँगी। तो इसे बनाने के लिए मैंने ली हूँ एक बड़ी सी प्याज छोटे छोटे पीस में कट करके कटोरी में ले ली हूँ और थोड़ी सी गाजर को कस करके ले ली हूँ और थोड़ी सी हरी मिर्ची छोटे छोटे कट करके ली हूँ और एक टमाटर को छोटे टुकड़े करके कट करके ली हूँ। ढेर सारे धनिया का पत्ता ले ली हूँ कट करके और दो कप सूजी ले ली हूँ मैंने, इसमें ऐड कर दी हूँ और दो चम्मच दही ऐड कर दी हूँ। और आप जैसे चाहे ज़्यादा खट्टा हो या थोड़ा जैसे पसंद आप ले सकते हो। और एक चम्मच तेल ऐड कर दी हूँ और स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी खाने का सोडा और इसमें पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करके और उसको हम एक बैटर बनाएंगे और इसी बैटर वो भी फटाफट बन के बैटर रेडी हो जाएगी। उसको पानी धीरे धीरे करके देना है, इतना सा ही थिंकिंग रखना है। अभी देखो ये बन के रेडी हो गया है और उसको पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे तो सूजी है ना, इसको थोड़ा सा पानी एब्जॉर्ब कर लेगी तो थोड़ी सी सूजी फूलेगी। तो उसको हम एक ढक्कन से ढक के पाँच मिनट के लिए रेस्ट कर देते हैं और पाँच मिनट के बाद निकाल के देखते हैं। तो अभी सूजी बहुत सारा फूल गया है और थोड़ी सी पानी इसको ज़रूरत पड़ेगी तो आप इसमें दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अगर ठीक है तो कोई बात नहीं। तो अभी ये मेरी ठीक है, इसके लिए मैंने गैस में कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और इसमें तेल ऐड कर दी हूँ और इसके अंदर अभी हम थोड़ी सी सफ़ेद तेल ऐड कर दूँगी और इसके ऊपर एक चम्मच बैटर ऐड कर दूँगी और उसको एक तरफ उसको अच्छी तरह से पकने देते हैं। तो जैसे थोड़ी दो मिनट पक जाएगी तो उसको धीरे से उसको पलट देना है। इसको उलट पलट करके दोनों बाजू जैसे अच्छी तरह से अंदर से भी पक जाए उसी तरह से उसको दो दो मिनट में पलटा के पका देना है। वो भी चार मिनट के अंदर पक जाएगी। और इसके ऊपर थोड़ी सी बड़े लोग खा रहे होगे तो लाल मिर्ची ऐड कर सकते, छोटे बच्चे खा रहे हो तो उसको स्किप कर सकते हो। और अभी उल्टा पुल्टा करके इसके ऊपर हम थोड़ा सा और सफ़ेद तिल ऐड करके फिर से उसको एक बाजू सेक के हम प्लेट में उसको निकाल देंगे।
तो बहुत ही आसान तरीके से और सुबह के टाइम पर फटाफट बनाना हो तो इसको बना के पहले से रेडी करके बैटर रख दो तो कढ़ाई में एक एक डाल के निकाल सकते हो। नहीं तो इसको छोटे छोटे भी पैन केक जैसा पैन में डाल के भी चार पांच और भी बना सकते हैं। अभी दूसरी बार भी मैंने इसे कढ़ाई में सफ़ेद तिल डाल के ऐसे डाल दी। कढ़ाई में डालो तो एक एक बनती है, वो भी थोड़ी थोड़ी बड़ी साइज़ का। अगर आप छोटे छोटे बनाओ तो पैन में डाल के छोटे छोटे साइज़ में एक साथ ही चार पांच बन जाएगी। तो इसके ऊपर मैंने और एक सफ़ेद डाल दी और थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर दी। इससे देखने के लिए भी एकदम पिज़्ज़ा बर्गर जैसे लग रहे हैं और खाने के लिए भी टेस्टी लग रहे हैं। अभी पलटा के थोड़ी सी तेल ऐड करके हम पलटा देंगे तो दूसरी तरफ़ भी अच्छी तरह से ये पक जाएगी और देखने के लिए अच्छी लगेगी और खाने के लिए भी, क्योंकि सफ़ेद तिल में ज़्यादा सा प्रोटीन रहती है और बच्चों को दो तो बेहद ही आसान से और अच्छी तरह खुश होके खा लेते। अगर लंच बॉक्स में देना हो तो बच्चे खुश होके ले जाते हैं। अभी मेरे recipe ऐसे ही सारे के सारे मैं बना के तैयार कर दी और खाने के लिए भी बहुत ही टेस्टी है। और सुबह के टाइम पर बड़ों को सर्व करना हो तो चटनी के संग सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने के बाद। अगर मेरे recipe अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। अगर मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अभी मैं चटनी के संग एक पीस टेस्ट कर रही हूँ तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। और मिलते हैं ऐसी एक और न्यू वीडियो में। Bye friends.